प्रिय छात्रों नमस्कार। आइए आज हम पढ़ने वाले हैं LC दोलन के बारे में। पिछले क्लास में मैंने आपको पढ़ाया था ट्रांसफार्मर के बारे में, तो ट्रांसफार्मर के बारे में मैंने आपको बहुत चीज़ बताया था। उस वीडियो को आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको फिजिक्स ट्वेल्थ का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, या वीडियो के अंत में भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, उसे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे हम इसी तरह के नए नए वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। LC दोलन होता क्या चीज़ है, ये जो टॉपिक है वो पेपर के लिए मोस्ट आईएमपी है, और इस टॉपिक को मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊंगा कि आप कभी भी नहीं भूलेंगे और आपको ऐसा लगेगा कि LC दोलन बहुत ही आसान है। बस आप बने रहिए, वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो जाए क्योंकि इसमें मैं बहुत ही बारीकी से आपको पढ़ाऊंगा। तो आइए देखते हैं LC दोलन के बारे में। तो LC दोलन क्या होता है उसको देखिए। तो सिंपल है, हमें एक ऐसा परिपथ बनाना है जिसमें संधारित्र सी जुड़ा हो और प्रेरण कुंडली एल जुड़ा हो। क्या जुड़ा हो? प्रेरण कुंडली एल। तब होता क्या चीज़ है, एक बार संधारित्र की ऊर्जा अधिक होती है, फिर कुछ समय के लिए संधारित्र की ऊर्जा जीरो होती है और यहाँ पे प्रेरकत्व की ऊर्जा अधिक होती है। क्या होती है? अधिक होती है। फिर कुछ समय बाद इसकी ऊर्जा कम होती है, फिर जीरो होती है, फिर ये अधिक होता है। मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहता है। कभी यहाँ पे ऊर्जा अधिक होती है, कभी यहाँ पे, फिर यहाँ पे जब जीरो होता है तो यहाँ पे अधिक होता है, जब यहाँ पे अधिक होता है तब यहाँ पे कम होता है। इसे ही कहते हैं हम LC दोलन। ठीक, मतलब ये इस तरह से ऐसे ऊपर नीचे, फिर ये जीरो होता है, फिर अधिक होता है, फिर जीरो होता है, फिर अधिक होता है, फिर जीरो होता है, फिर अधिक होता है। ठीक, इसे कहते हैं हम LC दोलन। सिंपल है इसका डेफिनेशन, देखिए यहाँ पे संधारित्र सी और प्रेरक कुंडली एल, मैं आपको बताया हूँ संधारित्र सी और प्रेरक कुंडली एल जिसका ओमीय प्रतिरोध शून्य हो, ओमीय प्रतिरोध शून्य हो। अब शून्य तो नहीं हो सकता क्योंकि कुछ न कुछ प्रतिरोध इसमें रहेगा ही, ठीक, कुछ न कुछ प्रतिरोध इसमें रहेगा ही, इसलिए पूरी तरह से शून्य नहीं होगा। ठीक, तो संधारित्र सी और प्रेरक कुंडली एल का ओमीय प्रतिरोध शून्य हो युक्त परिपथ में ऊर्जा के आदान प्रदान के फलस्वरूप, मतलब ये जो परिपथ बना है इसमें ऊर्जा के आदान प्रदान, कभी ऊर्जा इसमें अधिक होता है, इसमें लो होता है, जब इसमें अधिक होता है तो ऊर्जा इसमें लो होता है। कैसे होता है मैं आपको पूरी तरह से अच्छे से बताऊंगा चित्र के माध्यम से। ठीक, तो ऊर्जा के आदान प्रदान के फलस्वरूप परिपथ में उत्पन्न विद्युत दोलन, तो फिर क्या उत्पन्न होता है भाई इसमें? दोलन उत्पन्न होता है। क्या उत्पन्न होता है? इस तरह से दोलन, ठीक। और उसे ही कहते हैं हम LC दोलन, ठीक। दोलन मतलब झूला, सरल आवर्त गति, आप देखे होंगे झूला, ठीक। झूला को यदि हम बांध दें यहाँ पे तो व्यक्ति बैठा है तो ऐसे जाएगा, फिर ऐसे जाएगा, तो ये क्या होता है? दोलन होता है, आगे पीछे आगे पीछे या ऊपर नीचे ऐसे इस तरह से, ठीक। तो ये होगा LC दोलन। अब यहाँ पे एक छोटा सा चित्र बना दिया हूँ, लेकिन इस चित्र को मैं आपको नहीं समझाऊंगा। इसको समझाने के लिए मैं एक दूसरा चित्र बनाता हूँ, इसके माध्यम से आपको बहुत ही अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ। तो इसको मिटा देता हूँ मैं। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले यहाँ पे एक छोटा सा चित्र बना लेंगे आप। इस चित्र, ये चित्र क्या दिखा रहा है देखिए, यहाँ पे एक प्रेरक कुंडली जुड़ा हुआ है एल और संधारित्र सी है, और यहाँ पे एक बैटरी लगा हुआ है बी, और यहाँ पे दो कुंजी लगा हुआ है, ये एक कुंजी है और दूसरा कुंजी है। इसको हम द्विमार्गी कुंजी कहेंगे। क्या कहेंगे? द्विमार्गी कुंजी, ठीक। ये के नाम दे देता हूँ मैं इसको, ये द्विमार्गी कुंजी है। जब हम कुंजी टू के प्लग को निकालकर एक में लगाते हैं, जैसे ही प्लग एक में लगाते हैं तो बैटरी से धारा प्रवाहित होने लगती है, और बैटरी से धारा प्रवाहित होने लगती है तो संधारित्र क्या होता है, पूरी तरह से चार्ज हो जाता है, आवेशित हो जाता है। मतलब संधारित्र को बैटरी से पूरी पूरी ऊर्जा मिल जाती है, ठीक। अभी समझिए आप, यहाँ पे एल नहीं जुड़ा हुआ है तो यहाँ पे एक ऐसा चित्र बनेगा, ये इस तरह से देखिए, ये सी है और ये कुंडली एल लगा है, ठीक, लगा हुआ है कुंडली, लेकिन कुछ समय के लिए मानिए कि वो नहीं है यहाँ पे, ठीक। और यहाँ पे है कुंजी के, ये कुंजी के है। तो जब बैटरी से संधारित्र पूरी तरह से आवेशित होता है, बैटरी से संधारित्र पूरी तरह से आवेशित होता है, तो इसमें जो प्लस चार्ज है वो अत्यधिक मात्रा में आ जाता है इस तरह से, और इस वाले भाग में, ठीक, ये माइनस चार्ज है तो इस वाले भाग में आ जाता है माइनस, और वो भी बहुत अधिक मात्रा में, ठीक। क्यू जीरो का मतलब है मैक्सिमम, बहुत अधिक मात्रा में। तो संधारित्र के पास बहुत अधिक मात्रा में धन आवेश हो जाता है और एक तरफ हो जाता है ऋण आवेश। यहाँ पे संधारित्र क्या है, पूरी तरह से आवेशित है, तो समय का मान जीरो है, और जब समय का मान जीरो है तो इसमें धारा प्रवाहित नहीं होता है। जब हम कुंजी के को ऑफ करते हैं तो इसमें का प्लस चार्ज क्या होता है, ये जो प्लस चार्ज है वो है वो माइनस की ओर आता है। क्या होता है, इसमें का प्लस चार्ज माइनस की ओर ऐसे आता है, मतलब इसको हम ऐसे भी दिखा सकते हैं इस तरह से, ठीक। प्लस चार्ज अब माइनस में आता है, और जैसे ही यहाँ पे प्लस चार्ज कम होने लगता है, जब यहाँ से प्लस चार्ज निकल के इसमें जाता है तो क्या होता है, कुछ कुछ मात्रा यहाँ पे प्लस आ जाता है। तो इसका चित्र देखिए हम कैसे समझेंगे, ये इस तरह से।
ठीक, ये अभी यहाँ फुल था, मतलब कैपेसिटर मतलब संधारित्र के पास प्लस के आवेश बहुत अधिक मात्रा में था। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, आवेश यहाँ से निकलने लगा, प्लस क्यू चार्ज यहाँ से निकलने लगा। जैसे ही प्लस क्यू चार्ज यहाँ से निकलने लगा तो ये हम क्यू जीरो नहीं लिखेंगे, इसको सिर्फ क्यू लिखेंगे। ठीक, मतलब यहाँ पे थोड़ी मात्रा में प्लस बचा हुआ है और इसमें कि कम मात्रा में माइनस बचा हुआ है। ठीक, क्यू जीरो मतलब मैक्सिमम और क्यू आ गया मतलब कम हो गया आवेश। अब यहाँ पे आवेश क्या होता है, कम होता है। आवेश क्या होता है, कम होता है। अब अब आवेश कम होगा मतलब आवेश में परिवर्तन होगा। ठीक, किसमें, क्यू में। और क्यू में जब परिवर्तन होगा तो उसको क्या कहते हैं हम, धारा कहते हैं। ठीक, आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, धारा कहेंगे। तो इस परिपथ में धारा बहने लगेगा, अर्थात ये इस तरह से, ठीक, ये धारा बहने लगेगा। अब धारा बहने लगेगा तो आवेश ऐसे कम है लेकिन धारा क्या है, अधिक है। अब यहाँ पे आवेश कम हो रहा है तो धारा का मान क्या होगा, बढ़ेगा। अब कुंडली का काम क्या होता है, स्वप्रेरण में हम पढ़ चुके हैं, कुंडली में जब धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, ऑर्स्टेड का प्रयोग है। ठीक, तो इसमें धारा प्रवाहित होगा तो इसमें क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न, चुंबकीय चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, मतलब चुंबकीय क्षेत्र रेखा इनमें से होके गुजरेगा। और जब चुंबकीय क्षेत्र इनमें से होके गुजरेगा तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा, और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन हुआ तो प्रेरित धारा उत्पन्न होता है। क्या उत्पन्न होता है, प्रेरित धारा। तो इसमें से धारा जब कुंडली के पास आएगा तो कुंडली कहता है कि तुम जो धारा दे रहे हो, कैपेसिटर को कहता है, ठीक, तुम जो धारा दे रहे हो उसे कम कम देना, मतलब धीरे धीरे देना। तो ये क्या करता है, इसको धारा देता है, लेकिन कुंडली क्या करता है, लेंज के नियम अनुसार इस धारा का विरोध करता है। हालांकि ये पूरी मात पूरी धारा यहाँ से जाना चाहता है, लेकिन कुंडली का कार्य ही है वो, इसको स्वभाव ही है कि लेंज के नियम अनुसार ही इस धारा का विरोध करेगा और पूरी तरह से इसको यहाँ से बहने नहीं देगा। अर्थात यहाँ पे एक विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा और विद्युत वाहक बल के अनुसार क्या होगा, इसका विरोध करेगा, तो ये प्लस चार्ज बनेगा और ये माइनस बनेगा। ठीक, तभी तो प्लस और प्लस में एक दूसरे के अपोजिट होगा ना, विरोध होगा। तो ये तो हुआ यहाँ पे इसका काम। आवेश यहाँ से निकलते जाता है, निकलते जाता है, और एक ऐसा समय आता है कि संधारित्र के पास आवेश रहता ही नहीं है और वो पूरी तरह से अनावेशित हो जाता है। क्या होता है? पूरी तरह से अनावेशित हो जाता है, मतलब यहाँ पे इसका आवेश शून्य हो हो जाता है। जैसे ही इसमें आवेश शून्य होता है तो धारा क्या होती है? बहुत अधिक मात्रा में प्रवाहित होती है, अर्थात धारा का मान आई जीरो होगा, धारा का मान आई जीरो होगा, मतलब पूरा धनावेश निकल के इसमें चला जाता है। और प्रेरक कुंडली मतलब एल, इसके पास भी बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा आ जाती है। ठीक, एल के पास ऊर्जा बहुत अधिक मात्रा में आ जाती है, तो आवेश इसमें से पूरी तरह से निकल जाता है और इसमें धारा बहुत अधिक मात्रा में बहने लगता है। जब धारा बहुत अधिक मात्रा में बहने लगता है तो यहाँ पे इसका काम खत्म नहीं होता है। ठीक, तो संधारित्र ये सोचेगा कि मेरे से तो जितना आवेश था मेरे पास वे सभी निकल गया, अब मेरा काम कंप्लीट हो गया। लेकिन कुंडली क्या करेगा भाई? कुंडली को तो ये ऊर्जा दे रहा है, कुंडली को ऊर्जा दे रहा है, तो कुंडली क्या करेगा? रुको, अभी मेरे पास ऊर्जा है। कौन बोलेगा? कुंडली बोलेगा। और जब ये कम होना चाहेगा तो फिर ये क्या करेगा? उसका विरोध करेगा। इसका तो यही काम है ना, जब ये कम होना चाहेगा तो इसका विरोध करेगा। अर्थात अब यहाँ पे संधारित्र की जो ऊर्जा है वो शून्य हो गया और यहाँ पे कुंडली की जो ऊर्जा है वो अधिकतम है, धारा भी अधिकतम प्रवाहित हो रहा है। अब ये पूरी तरह से समझो एक तरह से नष्ट हो गया है। कौन? संधारित्र। इसके पास बिल्कुल भी आवेश नहीं है। तो कुंडली कहता है कि मुझको जो ऊर्जा आपने दिया है वो ऊर्जा मेरे पास है, तो मैं उसको फिर तुम लोग को वापस दूंगा। तो क्या करता है ये, फिर इसको धीरे धीरे ऊर्जा देना प्रारंभ करता है। तो इसके लिए हम इस तरह से एक और चित्र बना सकते हैं ये, ठीक। मतलब देखिए अधिकतम था यहाँ पे, फिर कम हुआ, फिर पूरी तरह से जीरो हुआ। तो इसका जो प्लस है, इसका जो प्लस है पूरा क्या होता है, माइनस के पास आ जाता है और ये पूरी तरह से माइनस हो जाता है। ठीक, ये पूरी तरह से माइनस हो जाता है और ये पूरी तरह से क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, ये इस तरह से। और जब ये प्लस होता है, ये जब ये पूरे पूरे ख़त्म हो जाता है तो कुंडली क्या करता है, उसका फिर विरोध करेगा। वो क्या करेगा, फिर विरोध करेगा और पुनः विरोध करता है। तो इसमें क्या करता है, वो धारा के मार्ग को चेंज कर देता है। ठीक, धारा के मार्ग को चेंज कर देता है, अर्थात ये धारा आई और ये धारा आई। अब धारा इसमें कम बहने लगेगा और आवेश क्या होता है, पूरी तरह से बढ़ जाता है। ठीक, कुंडली का काम ही है, वो जब कम आना चाहता है धारा तो उसको रोकना चाहता है, वो बढ़ाना चाहता है। जब धारा अधिक आता है तो उसको वो कम करना चाहता है। लेंज का नियम क्या करता है, उसका विरोध करता है। तो यहाँ पे जब धारा पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है तो ये फिर क्या करता है, उसको एनर्जी देता है। किसको, सी को। ठीक, तो फिर एक ऐसी स्थिति आती है कि ये इसका जो मान है वो बहुत अधिक मात्रा में इसके पास आवेश चला जाता है, ये इस तरह से।
ये ठीक, तो यहाँ पे प्लस प्लस और ये क्यू जीरो, ठीक, प्लस प्लस और ये क्यू, यहाँ पे पूरी तरह से ये माइनस हो जाएगा। इस स्थिति में इसमें धारा फिर प्रवाहित नहीं होता है क्योंकि इसकी आवेश बहुत अधिक हो जाती है, तो इसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है, मतलब धारा का मान शून्य होता है, ठीक, माइनस क्यू जीरो। अब जैसे ही इसमें धारा का मान शून्य होता है तो धारा का मान शून्य होगा तो इसके पास प्लस आ गया, इसके पास माइनस आ गया। अब इस प्लस से फिर क्या होगा, आवेश ऐसे फिर निकलने लगेगा, ठीक, यहाँ से आवेश फिर निकलने लगेगा। जब आवेश निकलने लगेगा तो इसके चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा और प्रेरित धारा उत्पन्न होगा और धारा की दिशा क्या होगी, इस बार फिर अपोजिट होगी, मतलब ठीक, इसको मिटा रहा हूँ मैं। उसके बाद देखेंगे हैं उस स्टेप के बाद क्या होता है, ये इस तरह से ये, ठीक, मतलब वहाँ से जो Q है क्या होता है, Q फिर कम होने लगता है और Q जब कम होने लगेगा तो धारा का मान बढ़ेगा, तो यहाँ से Q0 से क्या होता है, प्लस आवेश निकलने लगता है, तो धीरे धीरे निकलता है। जब धीरे धीरे निकलता है तो यहाँ पे बचता है प्लस प्लस प्लस, सिर्फ कुछ कुछ आवेश यहाँ पे बचता है और यहाँ का जो फिर इसमें आवेश निकलने लगेगा तो फिर धारा प्रवाहित होने लगेगा, तो धारा प्रवाहित होने लगेगा तो इसमें क्या होता है, माइनस आ जाता है, मतलब इसमें से कुछ प्लस इसमें आता है तो यहाँ के माइनस को ख़त्म कर देता है और ये होगा Q, ठीक, ये कुंडली L है। अब इसके बाद फिर एक ऐसी स्थिति आती है कि इसका जो प्लस है वो फिर पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है, उसका जो प्लस है वो फिर पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है और उसके लिए फिर एक चित्र बनाएंगे हम इस तरह से, ये इस तरह से, ठीक, यहाँ पे चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होगा, हाँ, इस तरह से, ये इस तरह से, और यहीं पे प्रेरित धारा फिर उत्पन्न होता है और प्रेरित धारा में प्लस होता है और ये क्या होता है, माइनस होता है, मतलब इसका विरोध करेगा तो इसका विरोध करने का तो कब संभव है ये, जब यहाँ पे प्लस होगा और यहाँ पे प्लस होगा तभी तो प्लस और प्लस क्या करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे उसको, तो ये प्लस चार्ज बनेगा और ये माइनस चार्ज बनेगा। तो फिर यहाँ पे क्या होती है, एक ऐसी स्थिति आती है कि इसके संधारित्र इसकी ऊर्जा फिर शून्य हो जाती है, पूरी आवेश फिर निकल जाती है, तो फिर ये संधारित्र मरने की स्थिति में होती है, इसका जो आवेश है वो पूरी तरह से शून्य हो जाता है और धारा का मान अधिकतम होता है, धारा का मान अधिकतम होता है, ठीक, ये जब संधारित्र की ऊर्जा पूरी तरह से नष्ट हो जाती है तो धारा का मान अधिकतम होता है और कुंडली में पूरी तरह से एनर्जी आ जाता है। ठीक, इसके बाद जब ये पूरी तरह से ख़त्म होने की स्थिति में रहता है, ठीक, पूरी तरह से मरने की स्थिति में रहता है कौन? संधारित्र सी। तो कुंडली कहता है कि मेरे पास एनर्जी है, मैं तुमको मरने नहीं दूंगा। तो फिर क्या करता है, इसके विपरीत दिशा में इसका विरोध करता है, पूरी तरह से आ जाता है, फिर ये उसका विरोध करेगा। जब ये पूरी तरह से जीरो होता है तो फिर लेंज के नियम अनुसार कुंडली क्या करेगा, उसका विरोध करेगा, मतलब इसको पूरी तरह से जीरो नहीं होने देगा। तो इसके पास पूरी तरह से क्या हो जाएगा, ये देखिए पूरा प्लस हट गया, तो पूरा प्लस यहाँ पे आ गया, तो ये प्लस बनेगा और ये क्या बनेगा, माइनस बनेगा। क्या बनेगा, माइनस। तो इसके लिए हम इस चित्र को फिर बना सकते हैं, ये इस तरह से, ये ठीक, यहाँ पे क्या होगा, कुछ माइनस आएगा और यहाँ पे क्या होगा, प्लस आएगा। ठीक, ये Q और ये Q, लेकिन इस बार धारा की दिशा बदल जाएगा। क्यों? क्योंकि ये इस तरह से धारा प्रवाहित हो गई इसमें, ये इस तरह से, ठीक। और कुंडली क्या करेगा, कुंडली यहाँ पे एक विद्युत वाहक बल बनाएगा और विद्युत वाहक बल के अनुसार कुंडली का ये वाला सिरा माइनस होगा और ये वाला सिरा प्लस होगा, मतलब इसके कम होने का विरोध करेगा। ठीक, ये देखिए प्लस था, फिर ये जीरो हुआ, तो उसके जीरो होने का विरोध करता है कौन, कुंडली एल। किसके अनुसार, लेंज के नियम अनुसार। तो ये इसका विरोध करेगा। यहाँ पे आवेश क्या होता है, पूरी तरह से निकल जाता है, तो आवेश का मात्रा क्या होता है, यहाँ पे आवेश जो है वो अधिकतम होता है। जब आवेश अधिकतम होता है तो धारा का मान क्या होता है, कम होता है। जब आवेश कम होता है तो धारा का मान अधिकतम होता है। यहाँ पे आवेश निकल रहा था तो धारा अधिक था, ठीक। यहाँ पे देखिए आवेश क्या है, अधिक है, तो धारा का मान क्या होगा, कम होगा। अब आवेश अधिक कैसे होगा भाई, इसमें से क्या हुआ, अब यहाँ पे देखिए आवेश कैसे अधिक होगा, पहले जीरो था, अब इसके पास प्लस आवेश आ गया तो आवेश यहाँ पे बढ़ गया, ठीक। तो आवेश बढ़ा तो धारा का मान क्या होगा, कम होगा, ठीक। अब इसके बाद एक चित्र और देखते हैं हम, ये इस तरह से, ये इस तरह से। इस स्थिति में क्या होता है देखिए, यहाँ से माइनस को माइनस का विरोध करता है कौन, कुंडली, तो माइनस का विरोध करता है, फिर अंत में क्या करता है, ये पूरी तरह से क्या होता है, पूरी तरह से माइनस हो जाता है, मतलब अधिकतम। और ये भी क्या होता है, पूरी तरह से अधिकतम हो जाता है, इसका प्लस क्यू आवेश, ये प्लस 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 और ये प्लस क्यू आवेश, ठीक। इस स्थिति में, इस स्थिति में धारा परिपथ में प्रवाहित नहीं होती है, मतलब शून्य होता है। तीन जगह धारा प्रवाहित नहीं होती, एक ये और दूसरा ये और तीसरा ये। तीन स्थिति में धारा प्रवाहित नहीं होती है। कब की कंडीशन में? जब कुंडली का, कुंडली की ऊर्जा शून्य होती है। यहाँ पे कुंडली का जो ऊर्जा है वो शून्य होती है, तब संधारित्र की ऊर्जा अधिकतम होती है, उस स्थिति में धारा प्रवाहित नहीं होती है। ठीक, तो ये जो हमारा चक्र है वो पूरी तरह से एक बार कंप्लीट हुआ। ठीक, तो क्या हो रहा है इसमें? आवेश ऊपर नीचे हो रहा है। क्या हो रहा है? आवेश ऊपर नीचे हो रहा है। देखिए सबसे पहले क्या हुआ था, एक बार देखेंगे आप, बहुत सारे चित्र है, कंफ्यूजन नहीं होंगे। ठीक, बहुत ही आसान है, बस इसको देखिए। पहले यहाँ पे अधिकतम आवेश था, फिर यहाँ पे न्यूनतम था, फिर इसमें से धीरे धीरे प्लस चार्ज निकलने लगा। जब प्लस चार्ज निकलने लगा तो परिपथ में धारा प्रवाहित होने लगता है। ठीक, परिपथ में जब धारा प्रवाहित होने लगता है तो कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है और लेंज के नियम अनुसार इसका विरोध करेगा। विरोध करेगा मतलब ये पूरी तरह से यहाँ से जाना चाहता है कुंडली से आवेश, लेकिन ये क्या कहते हैं, कुंडली धीरे धीरे आओ, तो धीरे धीरे क्यू जीरो से क्या होता है, क्यू होता है। ये क्या होता है, क्यू होता है। मतलब इसमें धारा अब बहने लगती है। आवेश जब यहाँ से निकलने लगता है, आवेश कम होता है तो धारा का मान बढ़ते जाता है। जितना आवेश कम होगा उतना धारा का मान अधिक होगा। तीसरा चित्र में अब आवेश पूरी तरह से निकल जाता है। जब आवेश पूरी तरह से निकल जाता है तो धारा का मान बहुत अधिक हो जाता है। मैं आपको बताया, जब आवेश पूरी कम होता है तो धारा क्या होता है, बढ़ता है। तो आवेश पूरी तरह से निकलता है तो धारा का मान यहाँ पे अधिक होता है, अर्थात संधारित्र की ऊर्जा शून्य होती है और कुंडली की ऊर्जा अधिक होती है। मतलब यहाँ पे संधारित्र की ऊर्जा अधिक, फिर यहाँ पे कुंडली और ये दोनों के पास है बराबर ऊर्जा। मतलब यहाँ पे जब आवेश निकलता है तो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है और यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो इसके लिए स्थितिज ऊर्जा क्या होती है भाई, सी के लिए। ठीक, हम इसको यू ई दिखा सकते हैं क्योंकि इसमें यहाँ पे विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है और यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो यू ई बराबर होता है वन बाई टू और क्यू जीरो का स्क्वायर बटे सी। ये संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा है। अब इसके लिए लेंगे हम कुंडली के लिए, तो ये होगा यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। जब कुंडली में धारा प्रवाहित करते हैं तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो ये होगा यू बी, यू बी का वैल्यू होगा वन बाई टू और एल आई जीरो का स्क्वायर। ये होती है इन दोनों की ऊर्जा। ठीक, तो इस स्थिति में संधारित्र की ऊर्जा ये होती है और यहाँ पे कुंडली एल की ऊर्जा ये होती है। तो इस स्थिति में दोनों की ऊर्जा बराबर होती है, मतलब ये दोनों बराबर होते हैं। अब तीसरा कंडीशन में आवेश पूरी तरह से निकलता है तो धारा का मान पूरी तरह से बढ़ जाएगा। जब धारा का मान पूरी तरह से बढ़ेगा तो कुंडली की ऊर्जा अधिकतम होगी और संधारित्र की ऊर्जा शून्य होगी। ठीक, यहाँ पे संधारित्र की ऊर्जा शून्य होती है। पहले इसके पास अधिकतम, फिर जीरो, फिर दोनों बराबर, फिर ये जीरो होता है तो इसके पास ऊर्जा आ गया। तो देखिए ऊर्जा दोलन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, यहाँ से फिर, यहाँ से फिर क्या है, नीचे आ गया। अब यहाँ से देखिए जब ये जीरो होगा तो ये पूरा पूरा प्लस हटेगा तो वहाँ पे क्या आएगा, माइनस आएगा, और ये इस प्लस माइनस हटेगा तो क्या होगा, यहाँ पे प्लस होगा। तो यहाँ पे माइनस आया और ये प्लस आया, तो कुंडली फिर क्या करेगा, इसका विरोध करेगा। विरोध करेगा मतलब इस विपरीत दिशा में धारा बहने लगेगा। ठीक, जीरो तो नहीं होने देगा, वो जीरो होता है, लेकिन कुछ समय बाद क्या करता है, वो धीरे से उसका फिर विरोध करता है और इसके अपोजिट कार्य करने लगता है। मतलब यहाँ से फिर धीरे धीरे ऐसे होने लगता है। ठीक, तो इस स्थिति में फिर दोनों के पास ऊर्जा बराबर होती है। फिर यहाँ पे क्या होती है, इसकी ऊर्जा बहुत अधिक होती है, आवेश बहुत अधिक मात्रा में, और ये फिर कम होता है, तो फिर यहाँ पे सी की ऊर्जा अधिक, एल की ऊर्जा जीरो, मतलब धारा प्रवाहित नहीं होता है। फिर इसके बाद फिर इसमें से धीरे धीरे आवेश निकलने लगेगा, आवेश निकलने लगेगा यहाँ से, तो धारा इसमें फिर बहने लगेगा, तो फिर दोनों के पास ऊर्जा बराबर होगी। फिर एक ऐसा स्थिति आएगा कि ये आवेश शून्य हो जाएगा तो धारा का मान अधिकतम होगा, इसलिए यहाँ पे ऊर्जा अधिक होगी, यहाँ पे शून्य होगी। फिर इसके बाद ये जो ये प्लस था तो यहाँ पे जीरो हुआ, ये प्लस जीरो हो गया, पूरा वहाँ से हट गया वो, तो ये प्लस जीरो हुआ तो इधर पूरा पूरा प्लस आएगा और इधर पूरी तरह से माइनस आएगा, तो ये प्लस आएगा और ये माइनस आएगा। फिर यहाँ पे क्या होगा, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण, तो ये माइनस है तो इसका विरोध करेगा तो ये माइनस बनेगा, ये प्लस बनेगा। ठीक, फिर इसके बाद ये पूरी तरह से कम होता है और ये पूरी तरह से अधिक होता है, तो ये Q0 अधिक होगा और ये Q0 कम होगा। इस स्थिति में धारा फिर नहीं बहेगा, तो ये जो हमारा स्थिति है वो पहला स्थिति कंप्लीट होता है, मतलब एक पूर्ण चक्र कंप्लीट होता है। तो इस तरह से LC दोलन होता है हमारा। ठीक, तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो चित्र है आपको समझ आया होगा। यदि कहीं पे डाउट है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। अब इस चित्र को मैं मिटा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं इसको। तो देखिए ये छोटा सा चित्र है, जिस बुक से मैं पढ़ाता हूँ उस बुक में ये चित्र दिए हुआ है। तो ये चित्र अब आपको बहुत आसानी से समझ आ जाएगा, उस चित्र को आप समझ गए हैं तो।
तो इसमें सिंपल सी चीज़ है, देखिए यहाँ पे प्लस चार्ज होता है, यहाँ पे माइनस चार्ज होता है। तो ये जो चार्ज है वो पूरी तरह से क्या होता है, इसमें चला जाता है। जब इसमें चला जाता है तो ये माइनस और प्लस क्या होते हैं, दोनों एक दूसरे को निरस्त करते हैं। मतलब यहाँ पे फिर संधारित्र में क्या होती है, जो ऊर्जा है वो शून्य होती है। इस तरह से संधारित्र सी अनावेशित हो जाता है। तो यहाँ पे संधारित्र में ऊर्जा होती है लेकिन कुंडली में ऊर्जा नहीं होती है। तो पहला चित्र में ठीक ऊर्जा रहेगा U equal to one by two और क्यू जीरो स्क्वायर बटे सी, ठीक पहला में। लेकिन पहला में ऊर्जा है और यहाँ पे यू ई का मान क्या होगा, यू बी का मान, यू बी का मान शून्य होता है पहला में। मतलब कुंडली में चुंबकीय क्षेत्र शून्य होता है। जब इसमें से निकलने लगता है प्लस आवेश, तब इसमें धारा बहने लगती है, धारा आई बहने लगती है। अर्थात जब धारा इसमें बहने लगेगा तो इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं उत्पन्न होगी और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित धारा उत्पन्न होगा। ठीक, तो यहाँ पे संधारित्र की ऊर्जा शून्य हो जाती है और कुंडली की ऊर्जा अधिक होती है। तो सेकंड ऊर्जा चित्र में कुंडली यू बी का मान अधिक होता one by two L I zero का स्क्वायर और यू सी का वैल्यू क्या होता है यहाँ पे यू ई, ठीक, ये जीरो हो जाता है तीसरा चित्र में। ठीक, अब ये जो प्लस है वो यहाँ पे चला जाता है तो कुछ समय के लिए जीरो होता है, लेकिन जीरो होने के बाद ये भाग पूरा पूरा प्लस होता है और ये माइनस होता है, तो ये प्लस होगा और यहाँ पे माइनस होगा। जब ये प्लस होगा और ये माइनस होगा तो इस स्थिति में तीसरा चित्र में इसकी ऊर्जा फिर अधिक होगा, इसकी ऊर्जा फिर कम होगी। ठीक, तो तीसरा चित्र में संधारित्र के फिर आवेशित हो जाता है और कुंडली के पास ऊर्जा शून्य होती है, मतलब यू ई इक्वल टू मिलेगा हमें वन बाई टू और क्यू जीरो स्क्वायर बटे सी, लेकिन यू बी का वैल्यू जीरो होता है। तीसरा चित्र में कुंडली में ऊर्जा शून्य होती है। चौथा में जब ये प्लस होता है तो यहाँ से फिर आवेश निकलने लगता है ऐसे, तो जब आवेश निकलने लगता है तो इसमें धारा बहने लगती है, मतलब आई इस तरह से। ठीक, और इसमें फिर क्या होगा, चुंबकीय क्षेत्र रेखा में वृद्धि होगी और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण प्रेरित धारा उत्पन्न होगा जो इसका विरोध करेगा और पूरी तरह से ये निकल जाएगा, तो यहाँ पे संधारित्र की ऊर्जा शून्य होगी। अर्थात यू, यू ई का मान जीरो होगा लेकिन यू बी का अस्तित्व होगा इसमें, ठीक, ये बढ़ता है। तो U B equal to by two और एल आई जीरो का स्क्वायर। इस तरह से चार स्टेप में भी ये छोटा चित्र बना सकते हैं आप। ये है इसकी गुणात्मक विवेचना। ठीक, गुणात्मक विवेचना आपको लिखना कैसे है उसको मैं लिख के आपको स्क्रीन पे दे दूंगा, उसे देख के आप लिख लीजिएगा।
अब गुणात्मक विवेचना देखने के बाद मैं इसके व्यंजक की स्थापना करता हूँ गणितीय सूत्र की, और गणितीय सूत्र के अनुसार ही हम ग्राफ की बनाएंगे। तो इसे नोट कर लीजिए, फिर इसको मैं मिटा दूंगा। ठीक, अब हम देखेंगे इसकी गणितीय व्याख्या। तो गणितीय व्याख्या के लिए आप छोटा सा एक चित्र बना सकते हो, ये वैसा ही बनेगा, सेम एक चित्र छोटा सा बना सकते हैं इस तरह से। ठीक, ये plus charge, plus charge, plus charge, और इधर होगा माइनस माइनस माइनस। ठीक, यहाँ से आवेश क्या होता है, निकल रहा है, मतलब आवेश की मात्रा कम हो रही है। जब आवेश निकलता है तो धारा उत्पन्न होगा। ठीक, तो आवेश क्या होता है इसमें कम होता है और धारा क्या होता है इसमें अधिक होता है। तो उसी को हम यहाँ पे लिखे हैं। ठीक, देखिए इसमें इस तरह से धारा प्रवाहित होगा। माना किसी क्षण टी पर संधारित्र पर आवेश क्यू हो। ठीक, माना किसी क्षण टी पर संधारित्र पर आवेश क्या हो, प्लस क्यू हो, तथा परिपथ में प्रवाहित धारा आई हो। जब यहाँ से आवेश निकलेगा तो परिपथ में धारा उत्पन्न होगा, तो उसी को बोल रहे हैं कि प्रवाहित धारा आई है। तो हम जानते हैं आवेश यहाँ से निकल रहा है मतलब कम हो रहा है, तो आवेश घट रहा है, लेकिन धारा का मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो आवेश घट रही है और धारा, यहाँ पे धारा आएगा, धारा बढ़ रही है। ठीक, तो धारा I equal to क्या होता है, आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं। तो D Q by D T, सामने में लगाएंगे हम माइनस, क्योंकि आवेश क्या हो रहा है, कम हो रहा है, तो minus D Q by D T, इसे दीजिए आप समीकरण एक। अब संधारित्र के सिरों के मध्य विभवांतर, ठीक, संधारित्र के सिरों पर विभवांतर, तो संधारित्र के सिरों पर विभवांतर होता है, क्या होता है, Q equal to C into V, तो C पक्षांतर होगा, तो V equal to क्या मिलेगा हमें, V equal to मिलेगा Q upon C। क्या मिलेगा, C विभवांतर V equal to C पक्षांतर करेंगे, Q upon C हो जाएगा। ठीक, अब L के सिरों पर विभवांतर, तो L के सिरों पर विभवांतर इस तरह से लिख सकते हैं, L के सिरों पर विभवांतर, L के सिरों पर विभवांतर क्या होगा, माइनस एल डी आई बटे डी टी। स्वप्रेरण में हम निकाल चुके हैं विद्युत वाहक बल epsilon equal to minus L D I बटे डी टी। अब हम क्या करते हैं, किरचॉफ के लूप नियम का प्रयोग करेंगे। किरचॉफ के लूप नियम से।
किरचॉफ के लूप नियम से इसको मिटा रहा हूँ मैं। तो किरचॉफ के लूप नियम से क्या होंगे, दोनों आपस में जुड़ेंगे, तो Q upon C minus L D I बटे D T equal to zero. समीकरण एक से आई का वैल्यू रखेंगे, समीकरण एक से आई का वैल्यू रखेंगे तो ये होगा क्यू बटे सी, ये माइनस है तो माइनस माइनस बनेगा plus L D by D T, D Q by D T equal to zero. ठीक, ये होगा क्यू बटे सी प्लस एल, ये बनेगा डी टू स्क्वायर क्यू बटे डी टी का स्क्वायर इक्वल टू जीरो। अब इसके आगे देखिए, इस एल को हम हटाना चाहते हैं तो सभी में क्या करेंगे, हम एल का भाग देंगे। तो एल का भाग देंगे तो यहाँ पे होगा क्यू बटे एल सी, क्या होगा, क्यू एल का भाग दे रहे हैं, क्यू बटे एल सी। इसमें जब एल का भाग देंगे तो एल से एल कटेगा तो ये होगा डी टू क्यू बटे डी टी का स्क्वायर। इसमें जब एल से भाग देंगे तो ये जीरो होगा। ठीक, अब इसको हम थोड़ा सा जमा के लिख लेते हैं। इसको पहले डी स्क्वायर क्यू बटे डी टी का स्क्वायर और ये क्यू बटे L C equal to zero, इसे दे देता हूँ मैं समीकरण दो। सरल आवर्त गति का समीकरण होता है, सरल आवर्त गति का समीकरण, सरल आवर्त गति का समीकरण होता है D two square X by D T का square plus omega zero square और एक्स इक्वल टू जीरो। इसे दीजिए आप समीकरण तीन। और इसका व्यापक हल, मतलब इसका हल होता है समीकरण तीन का हल, ठीक, इलेवेंथ में है ये हल होता है इसका x equal to x zero sine omega zero t plus phi, ये इसका हल होता है। ठीक, तो यहाँ तक इसको निकालेंगे। अब समीकरण दो और तीन की तुलना करेंगे। समीकरण दो व तीन की तुलना, तो देखिए तुलना कैसे होगा, ये d square x d t square, तो एक्स के जगह क्यू है, ठीक, तो पहला से पहला वो नहीं होगा। फिर अगला देखिए क्यू बाई एल सी, तो यहाँ पे एक्स है, तो मैं क्या बताया हूँ, अंतर ये है कि यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे क्यू है, तो क्यू को हम छोड़ देंगे, तो एक्स को छोड़ देंगे तो ओमेगा जीरो का स्क्वायर होगा, क्यू को छोड़ेंगे तो ओमेगा जीरो स्क्वायर का वैल्यू मिलेगा हमें वन बाई एल सी। ठीक, तो ओमेगा जीरो का स्क्वायर इक्वल टू मिलेगा वन बाई एल सी। अब स्क्वायर पक्षांतर होगा तो ओमेगा जीरो इक्वल टू होगा one by root L C.
अब ओमेगा का वैल्यू क्या होता है, ओमेगा टू पाई न्यू होता है, तो जीरो है तो ओमेगा जीरो हो जाएगा टू पाई न्यू जीरो। ठीक, तो ओमेगा जीरो की जगह रख सकते हैं हम टू पाई न्यू जीरो और one by root L C. ठीक, न्यू जीरो को छोड़ के टू पाई पक्षांतर करेंगे तो फिर हमको मिलेगा nu zero equal to one by root L C से पहले ये टू पाई चला जाएगा। ठीक, ये होगा टू पाई और रूट एल सी। ठीक, तो एल सी दोलन में स्वाभाविक आवृत्ति के लिए हमारा व्यंजक है। स्वाभाविक आवृत्ति आपको निकालने बोलेगा तो यहाँ तक आप निकालेंगे, लिख भी सकते हैं इसको हम स्वाभाविक आवृत्ति के लिए है, स्वाभाविक आवृत्ति के लिए, स्वाभाविक आवृत्ति के लिए व्यंजक है। ठीक, अब ध्यान दीजिए, जिस तरह से सरल आवर्त गति के समीकरण का हल होता है उसी तरह से इसका भी एक हल मिलेगा हमको। ठीक, डी स्क्वायर क्यू बटे डी टी स्क्वायर क्यू बटे एल सी का हमें एक हल मिलता है। तो इस समीकरण दो का हल, ठीक, तो समीकरण तीन का व्यापक हल हमें ये मिला था। ठीक, यहाँ पे कॉस आएगा, कॉस ओमेगा जीरो टी। तो ध्यान दीजिए, दो और तीन में सिर्फ अंतर ये है कि यहाँ पे क्यू है तो यहाँ पे एक्स है, तो एक्स के जगह क्या रखेंगे हम, क्यू रखेंगे। तो समीकरण दो का हल मिलेगा हमको क्यू इक्वल टू ये क्यू के जगह क्यू जीरो और कॉस ओमेगा जी और ये फाइव। ठीक, ये समीकरण दो का व्यापक हल है। अब हम एक छोटी सी स्थिति ले लेते हैं, यहाँ पे एक स्थिति ले लेते हैं जहाँ पे क्यू जीरो के बारे में बता सकते हो आप, जहाँ क्यू जीरो को कहते हैं आवेश का अधिकतम मान, आवेश का अधिकतम मान। ठीक, क्यू जीरो क्या है, आवेश का अधिकतम मान है। अब एक स्थिति लेके हम और इसको आगे गणना करते हैं, उसके लिए मैं इसको मिटा देता हूँ, तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई। तो ध्यान दीजिए, एक स्थिति बना था जो मैं फर्स्ट चित्र बनाया था यहाँ पे, इस तरह से ये प्लस क्यू जीरो था। ठीक, ये फर्स्ट चित्र बनाया था जिसमें t बराबर जीरो पर, ठीक, t बराबर जीरो पर परिपथ में धारा प्रवाहित नहीं होती है। ठीक, तो इस स्थिति को हम लेके चलेंगे। तो यहाँ पे ले लेता हूँ मैं स्थिति, स्थिति होगा t बराबर जीरो पर, ठीक, t बराबर जीरो तो आवेश का क्या होगा, Q equal to Q zero होता है। ठीक, अब Q equal to Q zero और t equal to zero हम यहाँ पे रखेंगे इसमें, ठीक, Q equal to Q zero और t की जगह रखेंगे हम जीरो, तो हमको मिलेगा Q के जगह Q zero और Q zero cos omega zero T, ठीक, ओमेगा जीरो टी का वैल्यू जीरो प्लस ये हो जाएगा फाइव, ठीक, क्यू जीरो से क्यू जीरो कटेगा, यहाँ पे वन आएगा और ये कॉस ये जीरो हो जाएगा और यहाँ पे होगा ये फाइव और वन, वन का वैल्यू हम देखें तो कॉस जीरो का वैल्यू वन होता है और ये कॉस फाइव, कॉस से कॉस कैंसिल होगा तो फाइव इक्वल टू मिलेगा हमें जीरो। क्या मिलेगा, फाइव इक्वल टू जीरो। अब इस वैल्यू को हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे रखेंगे, फाइव का वैल्यू जीरो रखेंगे, तो फाइव का वैल्यू रखेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं अतः Q equal to Q zero और ये cos omega zero T plus phi equal to zero, तो Q equal to Q zero cos omega zero T, phi का वैल्यू जीरो होगा तो ये होगा ओमेगा जीरो टी। इसे फिर आप देना चाहते हैं तो समीकरण दीजिए, ठीक, कितना समीकरण दिया था, तीन दिया था, इसको देता हूँ मैं चार। अब आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, धारा कहते हैं। तो ये हमारा आवेश के समीकरण है चार्ज के लिए, और धारा निकालते हैं तो धारा I equal to होता है डी क्यू बटे डी टी। लेकिन इस स्थिति में सेकंड स्थिति आता है तो उसमें आवेश कम होता है, तो उसके लिए हम सामने माइनस लगाएंगे। तो आई बराबर वैल्यू पुट करिए यहाँ पे, तो ये होगा D by D T, Q की जगह रखेंगे Q zero cos omega zero T, ठीक, माइनस क्यू जीरो बाहर निकलेगा और डी बाई डी टी, ये होगा कॉस ओमेगा जीरो टी, ठीक, minus Q zero. Cos omega zero T का अवकलन होगा minus sine omega zero T. और यदि कॉस के साथ जब हम इसको टी के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो टी के गुणांक में जो भी रहता है वो इसके सामने आता है, तो इस माइनस को मैं बाहर निकाल के यहाँ निकाल देता हूँ और इसको माइनस माइनस प्लस बना देता हूँ। ओमेगा जीरो सामने आएगा तो ये होगा ओमेगा जीरो, ठीक, इस प्लस को भी हटा देता हूँ मैं। ये माइनस हट गया, क्यों? क्योंकि कॉस का अवकलन होता है माइनस, तो माइनस माइनस प्लस बन गया। टी के गुणांक में ओमेगा जीरो है तो ये सामने आएगा। अब हम जानते हैं अधिकतर समीकरण इस फॉर्म में होता है Q equal Q zero cos omega T, तो इस पूरे को हम क्या करेंगे, ये धारा का समीकरण है तो इसको हम आई जीरो मान लेंगे। तो I equal to हमें मिलेगा आई जीरो और sine omega zero T, sine omega zero T. इस तरह से हमें धारा का समीकरण मिलता है। जहां हम बता सकते हैं, जहां इसको क्या लिए हैं, आई जीरो लिए हैं। आई जीरो बराबर क्यू जीरो और ये ओमेगा जीरो, ठीक, ये धारा का अधिकतम मान है। अब मैं इसके लिए यदि ग्राफ खींचूं तो देखिए कैसे बनेगा इसका graph. I zero sine omega zero T मतलब धारा के में क्या है, साइन है, और साइन का ग्राफ कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से स्टार्ट होता है। तो इस तरह से ऐसे ये ग्राफ बनेगा, ठीक। यहाँ पे देखिए, ठीक, ये किसके लिए है, धारा के लिए है। I equal to I zero sine omega zero T, ठीक, ये समय के साथ क्या है, बढ़ रहा है। अब आवेश के लिए देखिए, आवेश Q equal Q zero cos omega zero T है, तो ये क्या होगा, कॉस का जो ग्राफ होता है वो वन से स्टार्ट होता है, ऐसे इस तरह से, ये इस तरह से, ठीक। अब इस कंडीशन में हम देखें तो देखिए यह आपका आवेश के लिए है, यह आपका धारा है। आवेश मतलब Q equal to Q zero और कॉस ओमेगा जीरो टी, ठीक, कॉस ओमेगा जीरो टी। तो जहाँ पे धारा का मान अधिकतम होता है, जहाँ पे धारा का मान अधिकतम होता है, अब हम चित्र में देखे थे, क्या देखे थे, जब आवेश यहाँ से निकलता है, आवेश यहाँ से निकलता है, तो आवेश जब यहाँ पे कम होता है, शून्य होता है, तो धारा का मान बढ़ता है। ग्राफ में देखिए यहाँ पे धारा अधिकतम है, धारा अधिकतम है यहाँ पे, तो इसके बीच वाला पॉइंट लूँगा तो ये होगा, तो जहाँ पे धारा अधिकतम है वहाँ पे आवेश क्या है, कम है, देखिए ये, ठीक। अब जहाँ पे धारा यहाँ पे कम होता है, ठीक, तो आवेश क्या होता है, अधिक होता है, यहाँ पे जाएगा। तीसरा कंडीशन, जब धारा फिर अधिक होता है तो आवेश फिर क्या होता है, कम होता है, मतलब कम ज़्यादा होते रहते हैं, यही तो है LC दोलन, ठीक। आवेश और धारा में देखिए, धारा इसमें क्या होता है, बढ़ता है, कौन सी स्थिति में, यहाँ पे, ठीक, इस स्थिति में हम देखें तो इस स्थिति में देखें हम यहाँ पे मान लीजिए x का वैल्यू यहाँ पे हम पाई बाय टू लेते हैं, पाई बाय टू मतलब नाइन्टी, फिर यहाँ पे वन एट्टी, फिर यहाँ पे दो सौ सत्तर, ठीक, फिर यहाँ पे तीन सौ साठ। तो इस कंडीशन में देखिए यहाँ पे नाइन्टी ये होता है, ठीक, तो नाइन्टी में क्या होता है, यहाँ पे आवेश कम होता है और धारा अधिक होता है। फिर एक सौ अस्सी में आवेश नीचे की ओर अधिक होता है तो धारा यहाँ पे कम होता है। हम जानते हैं आवेश यहाँ अधिक था तो यहाँ पे धारा कम था, आवेश जब कम होने लगा तो धारा बढ़ने लगा, फिर यहाँ पे आवेश बढ़ा तो धारा यहाँ पे कम हुआ, ठीक। इस तरह से ये दोनों ग्राफ यहाँ पे आप लिख बना सकते हो। ये दिखा देना समय टी के लिए, समय टी। अब, अब इसके बाद निकाय में हम कुल यांत्रिक ऊर्जा निकालें तो यहाँ पे निकाल देता हूँ निकाय की कुल यांत्रिक ऊर्जा, कुल यांत्रिक ऊर्जा क्या होगा, यू ई और यू बी, यही तो होगा हमारा, ठीक, U E plus U B, ठीक। कुल को हम यू दिखा देते हैं, यू ई का value one by two Q zero square बटे सी, और ये होगा one by two L I zero का स्क्वायर, ठीक। ये होगा कुल यांत्रिक ऊर्जा के लिए छोटा सा फार्मूला। तो इसको आप निकाल सकते हो, ठीक। तो इसको आप निकाल सकते हो, यहाँ से जीरो हटा दीजिए, जीरो लिखने की ज़रूरत नहीं रहेगा यहाँ पे, ठीक। इस तरह से हमारा LC दोलन कंप्लीट होता है। तो इस टॉपिक में आपको कुछ भी डाउट होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और एक छोटा सा कमेंट भी कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए वीडियो के साथ।